नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको keyboard के कुछ ऐसे सीक्रेट कीज़ के बारे में बताने वाला हूँ, जिनके बारे में केवल पाँच प्रतिशत लोग ही जानते हैं, बाकी लोगों को पता ही नहीं है। अगर आप कंप्यूटर सीख रहे हैं या फिर सीख चुके हैं और आपको जो है इन बटन के बारे में नहीं पता है तो आप बहुत बड़ी गलती किए हैं। अगर आप कंप्यूटर में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं या फिर कंप्यूटर सीखने के बाद किसी ऑफिस में काम करना चाहते हैं तो आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि इन बटन का इस्तेमाल कहाँ पर करते हैं और कैसे करते हैं और इन बटन से हम क्या काम कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैंने आपको keyboard के जिन बटन के बारे में बताया है उसे मैंने स्लाइड बाय स्लाइड अच्छे से तैयार किया है और अच्छे से बताया है और प्रैक्टिकल करके भी दिखाया है कि देखिए इस बटन से ये चीज़ हो रही है। तो आपको क्या काम करना है कि वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है, तभी जो है आप ये सारी चीज़ें समझ पाएंगे। देखिए दोस्तों, आपके keyboard में एक ई एस सी नाम से बटन होता है, कुछ ऐसा होगा आप keyboard में देखिए। इसके बारे में काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है कि आखिर इसे कैसे इस्तेमाल करते हैं और इसका पूरा नाम क्या है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ई एस सी का पूरा नाम है एस्केप। एस्केप का मतलब होता है छोड़ना। इस बटन का इस्तेमाल करके हम किसी भी प्रोग्राम से कोई भी ऑप्शन को स्किप कर सकते हैं, यानी कि उससे पीछे आ सकते हैं। कैसे, चलिए इसे प्रैक्टिकली हम लोग समझते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं ms word में काम कर रहा हूं और ms word में होम टैब के अंदर मैंने पैराग्राफ वाले सेक्शन को यहां पर क्लिक करके ओपन कर लिया यहाँ पर। अब हमें इस वाले ऑप्शन को यहाँ से हटाना है, स्किप करना है। तो या तो हम mouse से कैंसिल पर क्लिक करेंगे तब ये हटेगा, बाहर क्लिक करेंगे तो नहीं हटेगा। लेकिन अगर हम keyboard से इसे हटाना चाहें तो keyboard से ई एस सी बटन को अगर आप प्रेस कर देते हैं तो ये ऑप्शन यहाँ से हट जाता है। इसी तरह से अगर आप जो है फाइल पर क्लिक करते हैं और यहाँ से पीछे जाना चाहते हैं तो आप ई एस सी बटन का इस्तेमाल करके पीछे आ सकते हैं। इसी तरह से अगर आप डेस्कटॉप पर mouse का राइट क्लिक कर दिए हैं और ये जो ऑप्शन बार खुला है इसको जो है अगर आप स्किप करना चाहते हैं यानी इसे हटाना चाहते हैं तो आप keyboard से एस्केप बटन को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एस्केप की बटन का इस्तेमाल ज़्यादातर जो है टैली सॉफ्टवेयर को चलाने में किया जाता है। टैली सॉफ्टवेयर से बाहर आने के लिए या फिर टैली में काम करते वक्त किसी भी ऑप्शन से बाहर आने के लिए एस्केप की बटन का ही इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद दोस्तों जो अगला बटन है वो है पाज ब्रेक। इस बटन के बारे में भी काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है कि आखिर इसे कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए पाज ब्रेक जो बटन है ये आपके keyboard में स्क्रॉल बटन के ठीक बगल में मिलता है।
इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने सिस्टम की इंफॉर्मेशन निकालते हैं, यानी कि जो भी आपके सिस्टम में रैम है, प्रोसेसर है, ये सारी डिटेल जो होती है ना वो आप निकाल सकते हैं। इसके अलावा आप कोई गेम खेल रहे हैं, उस गेम को जो है पॉज करने के लिए इस बटन का इस्तेमाल किया जाता है। कोई ऐसी आपने कमांड दे दी जो कि किसी बटन से अगर वो पॉज नहीं हो रही है, जिसको आप रोकना चाहते हैं, तो आप पॉज ब्रेक बटन का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए इसे प्रैक्टिकली समझते हैं। देखिए दोस्तों, मान लीजिए अगर आपको किसी भी कंप्यूटर या फिर लैपटॉप की जो सिस्टम की इंफॉर्मेशन है उसे देखना है तो पास ब्रेक बटन का इस्तेमाल करके आप देख सकते हैं, लेकिन पास ब्रेक बटन के साथ आपको विंडोज़ बटन भी दबाना है। सबसे पहले आपको क्या काम करना है, विंडोज़ बटन को दबा लेना है, इसके बाद पास ब्रेक बटन को दबाना है, तो आपके सामने जो है उस सिस्टम की सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी, जिसमें device name, processor, RAM, device ID, edition, version, कब इंस्टॉल किया गया है, वो सारी डिटेल्स जो है आप यहाँ पर देख पाएंगे। लेकिन अगर आप अपने सिस्टम में गेम खेल रहे हैं और उस गेम को जो है अगर आप पॉज करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में केवल आपको keyboard से पॉज ब्रेक बटन को दबाना होता है। इसके बाद दोस्तों जो अगला बटन है वो है स्क्रॉल लॉक। इस बटन के बारे में भी काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है। ये बटन आपको जो है पेज ब्रेक के जस्ट बगल में ही मिल जाता है। इस बटन का इस्तेमाल करके आप एरो बटन को स्क्रॉलिंग के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप इस बटन को प्रेस कर देंगे तो आपके keyboard में ऊपर जो है एक लाइट जल जाएगी, जो कि ये बताती है कि आपका स्क्रॉल लॉक ऑन है। ऑन करने के बाद जो keyboard में आपको इस तरीके से एरो बटन दिखाई दे रहा है ना, इसका इस्तेमाल करके आप किसी भी पेज को स्क्रॉल कर सकते हो। आपने देखा होगा कि mouse में बीच में जो है एक स्क्रॉल बटन भी होता है। ये स्क्रॉल बटन पहले नहीं होता था, तो उस कंडीशन में keyboard से स्क्रॉल लॉक को ऑन करके ये जो एरो बटन है ना, इनकी ही मदद से जो है हम किसी भी पेज को स्क्रॉल करते थे। कैसे, चलिए इसे प्रैक्टिकली सीखते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने Excel को ओपन कर लिया है। Excel में आप इसे बड़े ही अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। अभी आप देखिए, हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो देखिए ये वाली सेल सेलेक्ट है। अभी हमने स्क्रॉल लॉक को ऑन नहीं किया है, ठीक है, लेकिन हम जैसे ही एरो बटन को प्रेस करते हैं तो देखिए स्क्रॉल नहीं हो रहा है, बल्कि ये जो सिलेक्शन है वो नीचे आ रहा है। आप देख सकते हैं नीचे वाला भी बटन को प्रेस करते हैं तो भी, ऊपर वाले को प्रेस करते हैं तो भी, राइट को प्रेस करते हैं तो भी, तो ये स्क्रॉल नहीं हो रहा है, बल्कि जो सिलेक्शन है वो इधर उधर हो रहा है। लेकिन अगर आप keyboard से जो है स्क्रॉल बटन को ऑन कर देते हैं, जैसे कि अब मैंने ऑन कर दिया है, अब आप देखिएगा ये जो सिलेक्शन है वो यहीं पर रहेगा, लेकिन पेज जो है वो स्क्रॉल होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ।
देख सकते हो आप सिलेक्शन अभी भी वहीं पर है, लेकिन पेज हम जो है स्क्रॉल करके नीचे आ पा रहे हैं और इसी तरीके से हम ऊपर वाले एरो से ऊपर जा सकते हैं, लेफ्ट वाले एरो से लेफ्ट साइड में जा सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं, और राइट वाले एरो से राइट साइड में जा सकते हैं। तो मेरे ख्याल से अब आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा कि स्क्रॉल लॉक क्या है और कैसे इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको इसे डिसेबल करना है तो दोबारा से जो है आपको स्क्रॉल लॉक को ऑफ कर देना है। इसके बाद जो है ये पहले जैसा हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों जो अगला बटन है वो है नम लॉक बटन। इसके बारे में भी काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है। आप अपने keyboard में जहां पर जीरो से लेकर के नौ तक की संख्याएं दी गई हैं राइट साइड में, वहां पर उसी वाले बॉक्स में ऊपर देखेंगे तो नम लॉक लिखा होगा। इसका इस्तेमाल क्या है और कैसे करते हैं, चलिए इसे हम लोग सीखते हैं। तो देखिए नम लॉक का इस्तेमाल करके आप जीरो से लेकर के नौ तक की जो संख्याएं हैं उनको टाइप करना चालू कर सकते हैं और बंद कर सकते हैं। अगर ये ऑन रहेगा तो जीरो से नौ तक की संख्याएं जो है टाइप होगी, अगर ये ऑफ रहेगा तो टाइप नहीं होगी। लेकिन आप देखेंगे इन संख्याओं पर नीचे भी कुछ सिंबल बनाए गए हैं, तो अगर नम लॉक ऑफ रहेगा तो ये नीचे वाले सिंबल काम करने लगते हैं। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। जैसे कि आप देखेंगे चार आठ छः दो पर जो है एरो का सिंबल है तो ये एरो का काम करने लगेगा, ये होम का काम करेगा, ये डाउन का काम करेगा। इसी तरीके से जो भी सिंबल रहेगा ना वो चीज़ें काम करने लगती है जब ये नम लॉक ऑफ रहता है। चलिए इसे प्रैक्टिकली हम लोग सीखते हैं। तो देखिए अभी मेरे keyboard का जो नम लॉक बटन है वो ऑफ है, यानी कि बंद है। अगर मैं वन टाइप करता हूं तो यहाँ पर वन भी नहीं टाइप हो रहा है, अगर मैं नौ टाइप करता हूं तो वो भी नहीं टाइप हो रहा है। लेकिन अगर मैं टू टाइप करता हूं तो सीधा मैं जो है लास्ट वाली रो में आ गया हूं, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि दो चार छः आठ के ऊपर एरो बना हुआ है। तो जब नम लॉक ऑफ रहेगा यानी कि बंद रहेगा तो ये एरो का काम करेगा। देखिए मैं आठ दबा रहा हूँ तो हम धीरे धीरे ऊपर जा रहे हैं। अगर चार दबाऊंगा तो लेफ्ट आएंगे, छः दबाऊंगा तो राइट आएंगे और दो दबाऊंगा तो नीचे आएंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। लेकिन अगर नम लॉक ऑन कर देंगे, जैसे कि मैंने ऑन कर दिया है, तो आप वन टाइप करेंगे तो टाइप होगा, टू टाइप करेंगे तो टाइप होगा, three zero nine four five six, मतलब जो भी जीरो से लेकर के नौ तक की संख्याएं हैं उन्हें अगर टाइप करोगे तो नम लॉक ऑन रहेगा तो वो चीज़ें टाइप होगी, अगर ऑफ रहेगा तो जो उसमें सिंबल बनाए गए हैं वो चीज़ें काम करती हैं। मेरे ख्याल से नम लॉक के बारे में आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया है। इसके बाद जो अगला बटन है वो है डिलीट बटन। इस बटन के बारे में भी काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है कि आखिर इस बटन से हम क्या कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डिलीट बटन का इस्तेमाल करके आप कोई भी फ़ोटो, वीडियो, फाइल, फोल्डर कुछ भी जो है अपने कंप्यूटर से डिलीट करना चाहें ना, उसे डिलीट कर सकते हैं। इसके अलावा आप टेक्स्ट जो टाइप किए हैं उसको आगे से डिलीट कर सकते हैं। कैसे, चलिए इसे प्रैक्टिकली हम लोग समझते हैं। इसके लिए आप देखोगे डेस्कटॉप पर मैंने अटेंडेंस सीट नाम से एक Excel की जो फाइल है उसे रखा है।
अगर मुझे इसे डिलीट करना है तो मैं इसे सेलेक्ट करके keyboard से केवल डिलीट बटन को दबा दूंगा तो वो जो है डिलीट हो जाएगी। इसी तरह से दोस्तों आप अपने computer से कोई भी फोल्डर को, फाइल को, वीडियो को, फोटो को कुछ भी डिलीट कर सकते हो। बस उसे सिलेक्ट करना है और डिलीट पर क्लिक करके डिलीट कर सकते हो। अगर आप डिलीट बटन का इस्तेमाल करके लिखे हुए टेक्स्ट को डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? तो देखिए, पहला तरीका तो ये है कि आप इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करिए और डिलीट बटन को दबाइएगा, डिलीट हो जाएगा। दूसरा तरीका ये है कि जिसको भी आप डिलीट करना चाहते हैं उसके आगे क्लिक करिए आगे और डिलीट बटन को प्रेस करिएगा तो वो डिलीट होगा। देखिए, डिलीट बटन क्या काम करता है, टेक्स्ट को आगे से डिलीट करता है। ये चीज़ें आप किसी भी सॉफ्टवेयर में कर सकते हैं, चाहे Excel हो, power point हो, कोई भी सॉफ्टवेयर हो, सभी में ये चीज़ें काम करती है। keyboard में अगला बटन है इंसर्ट बटन। इंसर्ट बटन के बारे में भी काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है। तो देखिए, इंसर्ट बटन का इस्तेमाल करके आप किसी भी टेक्स्ट को ओवरराइट कर सकते हैं, यानी कि पहले से अगर कोई टेक्स्ट लिखा है तो उसके बदले आप बिना उसको डिलीट किए उस पर ओवरराइट करके दूसरा टेक्स्ट लिख सकते हैं। इसके अलावा जो है आप इंसर्ट बटन का इस्तेमाल करके कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। कैसे, चलिए इसे प्रैक्टिकली सीखते हैं। देखिए, यहाँ पर मैंने mouse लिखा है और mouse को अगर मुझे keyboard से ओवरराइट करना है तो मैं mouse के आगे क्लिक करूँगा, यानी जो भी शब्द है उसके आगे क्लिक करना है। keyboard से इंसर्ट बटन को प्रेस कर देना है। इसके बाद जो है जो भी आप टाइप करना चाहते हैं वो टाइप करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो हमने keyboard लिखा लेकिन mouse पे ओवरराइट करके लिखा, यानी कि mouse जो हमने लिखा था वो ऑटोमेटिक डिलीट हो रहा था, उसके बदले जो है keyboard वाले जो कैरेक्टर हैं वो टाइप हो रहे थे, तो इसको जो है ओवरराइट बोला जाता है। ये चीज़ें आप कहीं पर भी कर सकते हो, किसी भी शब्द को ओवरराइट कर सकते हो। जैसे कि ये मोर लिखा हुआ है, मोर के आगे हम क्लिक करेंगे, इंसर्ट बटन को क्लिक कर देंगे और यहाँ पर जो भी टाइप करेंगे तो उसको जो है ये ओवरराइट कर देगा। अक्सर दोस्तों कोडिंग का काम करने में इंसर्ट बटन का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि काफ़ी सारे कोड को हमें ओवरराइट करना होता है। अगर आप अपने computer या फिर लैपटॉप में ओवरराइट कर रहे हैं, यानी कि इंसर्ट बटन का इस्तेमाल कर रहे हैं और इस तरीके से नहीं हो रहा है, यानी ओवरराइट नहीं हो रहा है, तो उस कंडीशन में आपको एक छोटी सी सेटिंग को ऑन करना है। इसके लिए आपको जो है ms word में फाइल पर क्लिक करना है, चले जाना है मोर पर और यहाँ पर आपको ऑप्शंस लिखा हुआ मिलेगा, आप इस पर क्लिक करिए। अगर आप जो है ms word 2007 इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको ऑफिस बटन पर क्लिक करना होगा और नीचे जो है आपको ऑप्शंस लिखा हुआ मिलेगा, आप उस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है ऐसा इंटरफेस आएगा, यहाँ पर आपको एडवांस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा use the insert key to control over type mode. आपको क्या काम करना है, ये अनचेक रहेगा, इसको जो है चेक कर देना है और नीचे को वाले को भी जो है चेक कर देना है, दोनों को आपको टिक लगा देना है। इसके बाद ओके पर क्लिक करना है। अब आप जो है जो भी टाइप करना चाहते हो इंसर्ट बटन को दबाने के बाद जो है टाइप करोगे तो वो जो है ओवरराइट टाइप होगा। अगर आप इसे बंद करना चाहते हैं तो दोबारा से आपको उसी ऑप्शन में चले जाना है, एडवांस पे जाना है और इन दोनों को अनचेक कर देना है और ओके कर देना है। फिर इसके बाद जो है पहले जैसा हो जाएगा। दूसरी बात, आप इंसर्ट बटन का इस्तेमाल करके कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। जैसे कि ये जो keyboard लिखा हुआ है इसे हमें कॉपी करना है और नीचे पेस्ट करना है, तो उस कंडीशन में हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे। कंट्रोल के साथ इंसर्ट बटन को दबाएंगे तो ये कॉपी हो जाएगा और इसके बाद जो है एंटर बटन दबा के नीचे आएंगे और शिफ्ट के साथ इंसर्ट बटन दबा करके हम इसे पेस्ट कर सकते हैं। यानी कि कंट्रोल के साथ इंसर्ट बटन दबाने से कॉपी होता है और शिफ्ट के साथ इंसर्ट बटन दबाने से पेस्ट होता है। मेरे ख्याल से दोस्तों अब आपको इंसर्ट बटन के बारे में अच्छे से समझ आ गया है। इसके बाद दोस्तों आपने keyboard में चार और बटन देखे होंगे। पहला है होम, एंड, पेज अप और पेज डाउन। यकीन मानिए काफ़ी सारे लोगों को इसके बारे में भी नहीं पता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि होम बटन का इस्तेमाल करके हम किसी भी लाइन के शुरू में जाते हैं, एंड बटन का इस्तेमाल करके हम किसी भी लाइन के आखिरी में जाते हैं और पेज अप बटन का इस्तेमाल करके हम पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते हैं और पेज डाउन बटन का इस्तेमाल करके हम पेज को नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं, यानी कि पेज के नीचे जाते हैं। चलिए इसे हम लोग प्रैक्टिकली भी सीख लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं अभी मैंने यहाँ पर केवल एक ही लाइन लिखा है और इस लाइन के लास्ट में मैंने क्लिक कर दिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं कर्सर टिमटिमा रहा है। अगर इस लाइन के शुरू में मुझे जाना है तो केवल keyboard से होम बटन को दबाना है तो हम लाइन के शुरू में आ जाएंगे। अगर लाइन के लास्ट में हमें जाना है तो एंड बटन को दबाना है, हम लास्ट में आ जाएंगे। अगर हमें इस पेज के नीचे जाना है यानी कि स्क्रॉल करना है तो हम पेज डाउन को प्रेस करेंगे तो हम नीचे आ जाएंगे। अगर हमें इस पेज में ऊपर जाना है तो पेज अप बटन को इस्तेमाल करेंगे तो हम ऊपर आएंगे। तो इस तरीके से home, end, page up, page down button का इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद दोस्तों अगला जो बटन है वो आपको keyboard में कुछ इस तरीके से सिंबल जैसा बना दिखाई देगा। काफ़ी सारे लोगों को इसका नाम नहीं पता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसे ऑप्शन की बोला जाता है या फिर इसे जो है आप mouse का राइट क्लिक बटन बोल सकते हो। इसके बारे में भी काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है कि आखिर ये बटन क्यों दिया गया होता है और इसे कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बटन का इस्तेमाल करके आप किसी भी फाइल, फोल्डर, वीडियो आदि ऑप्शन के मेन्यू को खोल सकते हो। यानी कि mouse के राइट बटन को क्लिक करने के बाद जो ऑप्शन खुलते हैं वो सारे ऑप्शन आप जो है keyboard के इस बटन को क्लिक करने के बाद देख सकते हो, उसे खोल सकते हो। कैसे, चलिए इसे प्रैक्टिकली सीखते हैं। जैसे कि हमें नॉर्मली अगर रिफ़्रेश करना होता है computer को तो हम mouse का राइट क्लिक करते हैं और यहाँ से रिफ़्रेश करते हैं।
लेकिन यही काम अगर हमें keyboard से करना है तो ऑप्शन बटन को प्रेस करिएगा तो इस तरीके से आपके सामने जो है सारे ऑप्शन आ जाएंगे। अब आप जो है mouse से भी यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं या फिर keyboard में जो एरो बटन है उसकी मदद से रिफ्रेश पर आएंगे और एंटर बटन दबाएंगे तो रिफ्रेश होगा। इसके अलावा किसी भी फाइल पर राइट क्लिक करने के बाद जो ऑप्शन खुलते हैं ये सारे ऑप्शन जो है आप उस फाइल पर ऑप्शन बटन को क्लिक करने पर भी देख सकते हैं। जैसे कि आप देखेंगे ये टैली प्राइम का सॉफ्टवेयर है, इस पर हमने क्लिक किया और इसके बाद keyboard से ऑप्शन बटन को हम प्रेस करेंगे तो देखिए वो सारे के सारे ऑप्शन यहाँ पर खुल गए हैं जो कि राइट क्लिक करने पर खुले थे। और अच्छी बात तो ये है कि इन सभी ऑप्शन को इस्तेमाल करने की shortcut भी यहाँ पर बताए गए हैं, आप इन shortcut से भी इस ऑप्शन को इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों ये काम होता है ऑप्शन बटन का। यही काम जो है आप किसी फाइल, फोल्डर, वीडियो सभी पर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगला जो बटन है वो है प्रिंट स्क्रीन बटन। आप अपने keyboard में देखिए स्क्रॉल बटन के ठीक बगल में जो है आपको प्रिंट स्क्रीन बटन मिल जाता है। काफ़ी सारे लोगों को इस बटन के बारे में भी नहीं पता है, तो आप सभी की जानकारी के लिए बता दें कि इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने computer में किसी भी एरिया का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जैसे कि मैंने अपने computer में ms word open किया है और इस ms word की विंडो का मुझे स्क्रीनशॉट लेना है, तो keyboard से कुछ नहीं करना है, बस प्रिंट स्क्रीन बटन को दबा देना है। अगर आप विंडोज 11 इस्तेमाल करते हैं तो इस तरीके से आपको स्क्रीनशॉट लेने का ऑप्शन आ जाएगा। आप जिस भी एरिया का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं उसे इस तरीके से ले सकते हैं और ये ऑटोमेटिक सेव भी हो जाता है। लेकिन अगर आप जो है विंडोज 7 इस्तेमाल करते हैं, विंडोज 8 इस्तेमाल करते हैं और विंडोज 10 इस्तेमाल करते हैं तो उस कंडीशन में अगर आप जो है keyboard से प्रिंट स्क्रीन बटन को दबाएंगे तो आपका जो स्क्रीन है, पूरा पूरा computer लैपटॉप का जो स्क्रीन है ना, वो कॉपी हो जाता है, यानी कि क्लिपबोर्ड में कॉपी हो जाएगा। और उसे जो है सेव करने के लिए आपको जो है computer लैपटॉप में ms paint को ओपन कर लेना है और कंट्रोल we से जो है उसे पेस्ट कर लेना है। इस तरीके से आ जाएगा, पेस्ट हो जाएगा। और अब जो है आप फाइल पर क्लिक करके सेव पर क्लिक करके जिस भी लोकेशन पर इसे आप सेव करना चाहें जेपीजी वगैरह में सेव कर सकते हैं। तो इस तरीके से प्रिंट स्क्रीन बटन का इस्तेमाल करके स्क्रीनशॉट लिया जाता है। इसके बाद दोस्तों जो अगला बटन है वो है एफ एन बटन। आप अपने keyboard में देखेंगे एफ एन लिखा होगा। ये ज़्यादातर जो है लैपटॉप के keyboard में पाया जाता है, लेकिन मैं जो keyboard इस्तेमाल करता हूँ उसमें भी ये बटन है। तो आपको keyboard में भी ये बटन मिल सकता है, लेकिन लैपटॉप में ये आपको मिलता ही है। आखिर इस बटन का क्या काम है, कैसे इस्तेमाल करते हैं, इसके बारे में काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एफ एन का फुल फॉर्म होता है फंक्शन। इसे जो है फंक्शन की के नाम से जाना जाता है। इस बटन को मॉडिफायर की भी कहा जाता है, जिसका इस्तेमाल करके हम और भी बटन का इस्तेमाल कर पाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे keyboard में भी जो है एफ एन बटन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। ये एफ एन बटन इसलिए दिया गया होता है क्योंकि keyboard में कुछ ऐसे बटन भी होते हैं जिनको इस्तेमाल करने के लिए हमें इस बटन की ज़रूरत पड़ती ही है। जैसे कि आप देखोगे इस keyboard में जो है एक ही बटन पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, यानी कि एक ही बटन दो काम करता है। तो इसमें आप देखोगे जो प्रिंट स्क्रीन लिखा हुआ है ये जो है ब्लू कलर में लिखा हुआ है। अगर आप जो है प्रिंट स्क्रीन ऑप्शन को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको एफ एन बटन को प्रेस करना होगा, तभी ये जो है काम करेगा। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। इसी तरीके से आप ऊपर देखोगे म्यूजिक को प्ले करने का है, नेक्स्ट करने का भी ऑप्शन दिया गया है। तो अगर इन्हें इस्तेमाल करना है तो एफ एन बटन दबा करके ही इस्तेमाल करना होता है। तो बस आपको यहाँ पर इस चीज़ को समझना है कि एफ एन का फुल फॉर्म होता है फंक्शन और इसे जो है मॉडिफायर की बोला जाता है। इस बटन का इस्तेमाल करके हम दूसरे बटन को भी इस्तेमाल कर पाते हैं। मेरे ख्याल से अब आपको समझ आ गया होगा कि एफ एन बटन क्या है और इसे हम लोग जो है कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जितने भी keyboard के बटन के बारे में बताया है, यकीन मानिए काफ़ी सारे लोगों को इसके बारे में नहीं पता है। अगर आपने ये वीडियो पूरा ध्यान से देखा है तो मुझे पूरा भरोसा है कि इन सभी बटन के बारे में आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया है। अगर आप जो है इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो कम से कम पाँच लोगों को जरूर शेयर करिएगा ताकि उन लोगों का भी फायदा हो सके। वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।